दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल प्राइम टीम्स में। तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं India versus Sri Lanka third and final ODI. इसके बाद टी ट्वेंटी आई सीरीज स्टार्ट होगी। अब India टू ज़ीरो अप है, ठीक है, ओडीआई सीरीज़ में India टू ज़ीरो से आगे है। अब India सीरीज़ जीत चुकी है। अब क्या वो कुछ चेंजेस करेगी, कुछ नए प्लेयर्स को चांसेस देगी, उस वीडियो की हम बात करेंगे प्लेइंग इलेवन चेंजेस में। उससे पहले वेन्यू एंड पिच इन्फो देखेंगे, जो कि हम लास्ट दो वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। सेम वेन्यू है, सेम स्टैट्स रहेंगे, तो ज़्यादा अपन डेप्थ पे जाएंगे नहीं, जल्दी वीडियो ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। तो वेन्यू सेम है, आर प्रेमदासा स्टेडियम, ठीक है। फर्स्ट इनिंग स्कोर ज़्यादा होता है, चेस करना मुश्किल होता है, लेकिन India ने चेस करके दिखाया है दोनों ही बार, क्योंकि India क्वालिटी साइड है और जो श्रीलंका है वो उतना स्कोर नहीं बना पाती है। हाईएस्ट टोटल यहाँ India बना चुकी है। इन सब की बात हम कर चुके हैं। रिसेंट मैचेस के रिजल्ट पे आप देखोगे तो चमिका करुणारत्ने अच्छा कर रहे हैं दोनों मैचेस में, बैटिंग से काफ़ी अच्छा किया है, नीचे आके अच्छा फिनिश दिया है। बैटिंग से आप ऊपर देखोगे तो शिखर धवन और पृथ्वी शॉ जो लास्ट मैच में नहीं चले, ईशान किशन भी नहीं चले थे, तो लास्ट मैच में काम किया सूर्या ने, पांड्या ने और दीपक चहर ने, ठीक है। तो यही फेमिलियर नाम है, आपको यही देखने को मिलेंगे। अगर आप देखोगे कि इस वेन्यू पर विकेट्स किसको ज़्यादा मिलते हैं, तो एक चीज़ आराम से नोटिस कर पाओगे कि फर्स्ट इनिंग में पेसर्स को ज़्यादा मिलते हैं और सेकंड इनिंग में स्पिनर्स को ज़्यादा मिलते हैं। ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, टोटल सिक्सटी सेवन और स्पिनर्स थर्टी थ्री हैं। सेकंड इनिंग में ये बढ़ भी जाता है, ठीक। तो स्पिनर्स और पेसर्स का अच्छा सा कॉम्बिनेशन अपनी टीम में ज़रूर रखना। बैटिंग फर्स्ट करते हुए टॉस बेस्ड एनालिसिस है, बैटिंग फर्स्ट या फिर सेकंड करते हुए कौन अच्छा करता है, तो शिखर धवन का एक ही स्कोर है। चेस करते हुए एटी सिक्स का, चेस करते हुए पृथ्वी शॉ ने भी अच्छा किया था, चेस करते हुए मनीष पांडे भी अच्छा करते हैं, बैटिंग फर्स्ट करते हुए भी खैर वो तो ठीक करते हैं। ईशान किशन ने एक खेला है, और कोई ज़्यादा रिकॉर्ड है नहीं यहाँ से बताने के लिए। धनंजय डिसिल्वा बैटिंग फर्स्ट करते हुए ज़्यादातर अच्छा करते हैं, ऐसा देखा गया है। और, और प्लेयर्स पे अगर आप नज़र डालोगे श्रीलंका की तरफ से तो आपको अविष्का फर्नांडो दिखेंगे जो बैटिंग बॉलिंग कुछ भी करें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अकेला धनंजय को अगर लाया जाता है टीम में तो वो भी अच्छा करते हैं India के अगेंस्ट। बाकी लास्ट पांच मैच सब India के फेवर में, ओवरऑल India के फेवर में। इस वेन्यू पे भी India सिर्फ पंद्रह मैचेस हारा है, टोटल इकतीस मैचेस। तो ये भी वेन्यू किसके फेवर में, India के फेवर में। India हर तरफ से हैवी है, ठीक। आगे चलें तो आपको अगर रिसेंट स्टैट्स देखने, मतलब रिसेंट मैचेस की आपको समरी देखनी है तो आप पॉज करके देख सकते हो। अपन चलते हैं, मैं आपको रिवाइज़ करवा देता हूँ कि हेड टू हेड में कौन अच्छा परफॉर्म करता है। तो हेड टू हेड में शिखर धवन हाईएस्ट रन गेटर है, एक हज़ार रन प्लस बना चुके हैं। Bhuvneshwar Kumar highest wicket taker, ये दो प्लेयर्स इंपॉर्टेंट। स्पिन से Yuzvendra Chahal fiftieth highest wicket taker है। जब जब India Sri Lanka आपस में खेलती हैं तेरह विकेट ले चुके हैं, भुवनेश्वर सत्रह ले चुके हैं। हार्दिक पांड्या, अब हार्दिक पांड्या पे एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है। लास्ट मैच में अगर आपने देखा होगा तो कमर पकड़ के बैठे थे, इंजरी कंसर्न्स हो सकती है और इसी वजह से हो सकता है कि आज हार्दिक पांड्या को रेस्ट दे दें, क्योंकि उन्हें टी ट्वेंटी आई सीरीज़ के लिए फ्रेश रखना है।
ठीक, श्रीलंका की तरफ से सिर्फ एक बॉलर आपको दिखेगा, अकीला धनंजय, जो 11 विकेट ले चुका है India के अगेंस्ट, लेकिन अभी तक उन्हें प्लेइंग में चांस नहीं मिला है। अब हेड टू हेड में बैटिंग फर्स्ट और बैटिंग सेकंड करते हुए कौन अच्छा करता है, तो शिखर धवन भाई हेड टू हेड में आग लगा देते हैं, चाहे बैटिंग फर्स्ट करें या बैटिंग सेकंड। लेकिन ऐसा देखा गया है कि चेस करते हुए ज़्यादा अच्छा करते हैं। कंपेयर अगर आप करोगे बैटिंग फर्स्ट करते हुए तो देखोगे चेस करते हुए 86, 100, 100, 49 के स्कोर है, जबकि बैटिंग फर्स्ट करते हुए सिर्फ एक 125 और एक वन, अ, 68 का स्कोर है। ठीक, अ, मनीष पांडे देखोगे बैटिंग फर्स्ट, अ, चेस करते हुए सेम ही है। हार्दिक पांड्या की हम बात नहीं करेंगे क्योंकि मुझे लग रहा है इंजरी कंसर्न्स है। कुलदीप यादव, अ, जब जब सेकंड इनिंग में बॉल डाली है विकेटलेस नहीं गए, ये चीज़ ध्यान रखना। अ, लास्ट मैच की परफॉर्मेंस के चलते छोड़ मत देना। युजवेंद्र चहल बॉल फर्स्ट कर रहे हैं तो भी 3 विकेट, 2 विकेट, 1 विकेट और 3 विकेट हैं इनके पास। तो युजवेंद्र चहल और कुलचा, अ, ये जो कुलचा कॉम्बिनेशन है इसको ब्रेक मत करना। लास्ट मैच का रिजल्ट देख के कुलदीप ने तो विकेट लिए ही नहीं। अ, भुवनेश्वर ठीक है, अच्छा करते हैं, एक एक विकेट फर्स्ट इनिंग में जब बॉल डालते हैं एटलीस्ट एक विकेट तो ले ही जाते हैं। सेकंड इनिंग में भी, अ, एक एक विकेट तो लेके जाते हैं, लेकिन सेकंड इनिंग में उतने सक्सेसफुल नहीं है भुवनेश्वर कुमार अगर देखा जाए तो। श्रीलंका की तरफ से दसुन शनका, धनंजय डिसिल्वा, भनुका, ये सब आपको दिख जाएंगे। एक एक मैच ही खेला है, अकेले धनंजय की हम बात कर चुके हैं। अ, अब अपन चलते हैं प्लेइंग इलेवन की तरफ। तो प्रोबेबल प्ले, प्लेइंग इलेवन क्या है, शिखर धवन कैप्टन है, वो तो खेलेंगे, पृथ्वी शॉ ओपन करेंगे, ठीक है। सूर्य कुमार यादव, ईशान किशन, अ, इन दो प्लेयर्स को अगर सीरीज़ में लाए हैं तो लंबा रन देंगे, इनको रेस्ट नहीं करेंगे। तो सूर्या, किशन, अ, पृथ्वी शॉ और शिखर धवन, इन चार प्लेयर्स मुझे लगता नहीं है चेंज होंगे, ठीक। अ, उसके बाद देखोगे तो मनीष पांडे, हार्दिक पांड्या, अ, इन दोनों में हो सकता है कि चेंजेस हो जाए, जबकि मुझे लगता नहीं कि मनीष पांडे को भी, अ, आप बिठाओगे, क्योंकि लास्ट मैच में रन आउट लक के चलते हो गए थे। अब ऐसा रन आउट तो आप लक बेस्ड ही कहोगे। तो मुझे सिर्फ एक चेंज लग रहा है, वो हार्दिक पांड्या की जगह। हार्दिक पांड्या की जगह टीम मैनेजमेंट किसे चांस देती है वो देखने वाली बात होगी, अ, क्योंकि जितने बेंच पे बैठे हैं ऑलमोस्ट सब के सब ओपनर्स हैं, चाहे आप देवदत्त पडिक्कल की बात कर लो, चाहे आप ऋतुराज गायकवाड़ की बात कर लो, चाहे आप, अ, संजू सैमसन की बात कर लो, वो भी 6 नंबर पे तो एटलीस्ट खेलना पसंद नहीं करते, चाहे 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर पे खेलना पसंद करेंगे। तो ये जो तीनों प्लेयर्स हैं ये आपको, अ, एज एन ओपनर या फिर ओपनर नहीं तो टॉप ऑर्डर में तो एटलीस्ट खेलना प्रेफर करते हैं। तो इनको मुझे ल-, लगता नहीं है कि टीम मैनेजमेंट चांस देगी। चांस कैसे दे सकती है, अगर आप स्क्वाड पे एक नज़र डालोगे तो आपको पता चलेगा कि टीम India कैसे चांस दे सकती है। अगर, अ, आज का हमारा यही जो है गिव अवे का क्वेश्चन है कि आपको बताना है कि अगर हार्दिक पांड्या रिप्लेस होंगे तो हार्दिक पांड्या की जगह कौन आएगा। बहुत सिंपल सा आंसर है। अब होगा क्या कि बहुत सारे लोग सही आंसर दे देंगे तो क्लैश होगा, तो जो, अ, सबसे पहले आंसर देगा हम उसका आंसर काउंट कर लेंगे गिव अवे विनर्स के लिए। अ, 100 रुपीज़ का गिव अवे, जो भी आंसर सही देगा।
वो हंड्रेड रुपीज़ जीत जाएगा, ठीक है। श्रीलंका के प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं। बाकी मुझे लगता नहीं India में कोई चेंज होना चाहिए। कुलदीप यादव कुलचा कॉम्बिनेशन अपना युजवेंद्र और कुलदीप का खेलेगा। दीपक चहर भुवनेश्वर ने लास्ट मैच में अच्छा किया, ये दोनों खेलेंगे। कृणाल पांड्या भी ठीक ठाक परफॉर्म कर रहे हैं तो ये भी खेलेंगे, ठीक है। तो बॉलिंग सेक्शन से मुझे लगता नहीं कुछ चेंज होगा। यहाँ से एटलीस्ट नवदीप सैनी को अगर चांस देना है तो दे सकते हैं, लेकिन वही बात है कि कोई स्पेस खाली नहीं है। और हार्दिक पांड्या की जो स्पेस है, आपको वहाँ पे सिर्फ प्रॉपर बॉलर नहीं खिला सकते हो, आपको एक बैट्समैन भी चाहिए, तो वही देखना पड़ेगा। हाँ, आप गेस करके बताओ कि कौन आने वाला है। बेंच पे देखोगे तो वरुण चक्रवर्ती, राहुल चहर, नवदीप सैनी, चेतन साकरिया, नीतीश राणा, कृष्णप्पा गौतम बैठे हैं। तो अगर आपको लगता है इनमें से कोई आ सकता है तो प्लीज़ आप comment करके बता देना। श्रीलंका की तरफ से देखिए तो अविष्का फर्नांडो, मिनोद भनुका दोनों ही ओपन अच्छा कर रहे हैं। उतना अर्ली विकेट्स India ले नहीं पा रही है तो दोनों ओपनर्स अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। फिर भनुका राजपक्षा लास्ट मैच में जीरो बनाया, दसुन शनका, धनंजय डिसिल्वा, चरित असलंका, ये तीन इंपॉर्टेंट प्लेयर है। यहाँ से तो कुछ चेंज होगा नहीं, ना यहाँ से होगा। अब भनुका की जगह एक जगह है जहाँ आप दूसरा बैट्समैन ला सकते हो, लेकिन मुझे लगता है भनुका को भी लॉन्ग रन देगी श्रीलंका की मैनेजमेंट। वनिंदु हसरंगा, ईसुरु उडाना को वापस लाया जा सकता है, किसकी जगह? कसुन रजिता की जगह दिया था उडाना की जगह, उतना इम्प्रेस वो भी नहीं कर पाए, तो क्यों ना आप एक्सपीरियंस प्लेयर वापस ले आओ, ठीक है। तो यहाँ एक चेंज लग रहा है मुझे, कसुन रजिता की जगह इसुरु उडाना वापस आ जाएंगे। बाकी दुष्मंत चमीरा, लक्षण संदाकन और चमिका करुणारत्ने खेलना चालू रखेंगे। करुणारत्ने खासकर बैटिंग से परफॉर्म करके दे रहे हैं। फर्स्ट ओडीआई देखोगे तो 43 रन बनाए थे, सेकंड ओडीआई देखोगे तो उतने ही आसपास 40 के आसपास उन्होंने रन बना के दिए थे। बेंच पे देखोगे कौन बैठा है तो लहीर उड़ाना, शिरान फर्नांडो, पथुम निशंका, जिसकी हम बात कर रहे थे कि भनुका राजपक्षा की जगह पथुम निशंका खिला सकते हो, एक अच्छे बैट्समैन है। अगर वो नहीं तो रमेश मेंडिस जो एक ऑलराउंडर है, आप उनको ला सकते हो कसुन रजिता की जगह, अगर आपको इसुरु उडाना नहीं खिलाना है तो। एशियन बांद्रा, अकीला धनंजय आपके पास बेंच में है, अगर आप चांस देंगे श्रीलंका की मैनेजमेंट तो। रिकॉर्ड्स यहाँ लिख के रखें, अकीला धनंजय पे थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देना, हेड टू हेड पे अच्छा करते हैं और वेन्यू पे भी फेमिलियर हैं, मतलब वेन्यू पे खेलना पसंद करते हैं, ठीक। अब आपके लिए safe captaincy vice captaincy choices क्या हो सकती हैं और डिफरेंशियल में आप क्या कर सकते हो। तो देखो सेफ तो सबके पास क्लियर कट है, सेफ कैप्टन एक ही है शिखर धवन, वाइस कैप्टन अनेक है पृथ्वी शॉ, युजवेंद्र आपके पास अच्छे ऑप्शन है, कुलदीप आपके पास अच्छे ऑप्शन है। बैटिंग फर्स्ट करें तो आपके पास ईशान किशन और सूर्य कुमार यादव जैसे भी ऑप्शन है। तो कैप्टन तो सबका सेम ही रहेगा, वाइस कैप्टन पे जस्ट बस यह है कि टॉस बेस्ड होगा। अब अगर पहले बॉल डालेगी India तो हो सकता है मैं भुवी, युजवेंद्र या कुलदीप की तरफ देखूं, पहले बैटिंग करे तो हो सकता है कि मैं सूर्या, ईशान या फिर वनिंदु हसरंगा की तरफ भी देख सकता हूं, क्योंकि वनिंदु हसरंगा ने लास्ट मैच में बहुत ही अच्छी बॉलिंग करवाई थी।
ठीक है तो ये हो सकता है सिनेरियो। आप डिफरेंशियल क्या कर सकते हो, आप ग्रैंड लीग में क्या कर सकते हो। तो ग्रैंड लीग में आप देखोगे सूर्य कुमार यादव अगर बैटिंग फर्स्ट करते हैं तो मैंने बताया स्मॉल लीग में और ग्रैंड लीग में दोनों में अच्छी चॉइस हो सकते हैं। मनीष पांडे, ईशान किशन, युजवेंद्र चहल और कुलदीप यादव का कॉम्बिनेशन ज़रूर ट्राई करना अगर सेकंड इनिंग में बॉल डाले तो। श्रीलंका की तरफ से कौन कौन, दसुन शनका, अविष्का फर्नांडो, लक्षण संदाकन और चमिका करुणारत्ने, ये चार प्लेयर्स आपको ग्रैंड लीग में ज़रूर ट्राई करने हैं। अब मेरी फैंटेसी टीम क्या है आपको दिखा देता हूँ। है कि इंडिया पहले बॉलिंग कर रही है तो कैप्टन अपन ने शिखर धवन को रखा है, वाइस कैप्टन थोड़ा सा रिस्की है युजवेंद्र चहल, आप सेव जाना चाहो तो वनिंदु हसरंगा आपके पास ऑप्शन है, पृथ्वी शॉ और बहुत सारे लोगों ने ईशान किशन को भी बनाया है। ठीक है, चार बॉलर जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट थे, भुवनेश्वर, दीपक चहर, दो ऐसे बॉलर जो पावर प्ले में बॉल डालेंगे, साथ में डेथ में बॉल डालेंगे, और कुलदीप और चहल दो ऐसे बॉलर जो अपना पूरा बॉलिंग ओवर कोटा कंप्लीट करेंगे और बीच में हमें 20 ओवर स्पिन के दे देंगे। तो सारे बेसिस हमारे लिए यहाँ से कवर हैं। अब श्रीलंका पहले बैटिंग करेगा तो लोएस्ट लो, लो स्कोर पे आउट हो जाएगा, सबको पता है, कोई ब्रेन नो ब्रेनर है इसमें। अब स्कोर छोटा होगा तो इंडिया का टॉप थ्री चेस कर लेगा, तो शिखर धवन, ईशान किशन और पृथ्वी शॉ काफ़ी हैं। ठीक है, तो यही सिनेरियो है। एक एक्स्ट्रा बैट्समैन भी अगर आप लेना चाहोगे तो यार देखो, अगर श्रीलंका ने 200 बनाए और उसमें से 100 रन की पार्टनरशिप हो गई, फिर ईशान किशन ने भी 30-40 रन बना दिया, अब रन कितने बचेंगे आपके पास? सिर्फ 60 रन बचेंगे इंडिया को स्कोर करने के लिए। वहीं अगर यहाँ से किसी बॉलर ने दो विकेट ले लिए तो वो आराम से 50 पॉइंट दे जाएगा। अब सूर्य आ जाए या फिर मनीष पांडे आ जाए, वो एटलीस्ट आपको 60 रन में 50 पॉइंट तो देने वाले हैं नहीं। तो बस यही सिनेरियो है कि इसीलिए मैंने चार बॉलर और तीन ही बैट्समैन इंडिया के प्रेफर किए हैं। हाँ, अगर इंडिया बैटिंग फर्स्ट करेगा तो ये कॉम्बिनेशन चेंज होगा, और अगर प्लेयर्स चेंज होते हैं तो उनके स्टैट्स आपको सिर्फ और सिर्फ कहाँ मिलेंगे, हमारे टेलीग्राम चैनल पे। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलना, बहुत कमाल की टीम्स आ रही हैं। आ, कल के किसी भी मैच की बात कर लो, चाहे आप यहाँ से उठा के देख लो, आयरलैंड वर्सेस साउथ अफ्रीका वाला match, Quinton de Kock, Paul Stirling captain vice captain, bowling से शामसी, फॉर्च्यून अंगीडी, डायर, और यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क लिया था जो लिया था हमने बेलब्रिन की जगह केविन ओब्राइन, जो मैंने वीडियो में आपको सिनेरियो समझाया था कि रिकॉर्ड्स अच्छे हैं तो हम ले सकते हैं। खैर वो सबको नेगोशिएट करती है हमारे वाइस कैप्टन ने स्टर्लिंग, जिन्हें कोई नहीं बना रहा था, दो विकेट लिए, साथ में 20-25 रन बनाए। उसके ऊपर भी जाओगे तो टी एन पी एल भी ठीक ठाक गया था, राम रामलिंगम, रोहित, सुतेश, इन सब का सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम था। जे कौशिक, आर श्रीनिवासन या शाहजहाँ की बात कर लो, ड्रीम टीम में थे। और अगर आपको और मैचेस देखने की कैसी टीम जा रही है और आपको रिजल्ट देखने हैं तो आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पे भी अगर आपको मैं बताऊँ बांग्लादेश वर्सेस जिम्बाब्वे वाला, तो फाइनल टीम मैंने दी थी, वाइस कैप्टन दास को रखा था, लेकिन एंड टाइम पे यहाँ देखो जो एंड मोमेंट अपडेट होता है कि वाइस कैप्टन आप मुस्तफ़िजुर को कर दो, तो वही किया, तीन विकेट मुस्तफ़िजुर ले गए, कैप्टन शाकिब थे। डिफरेंशियल पिक की बात करोगे तो हमारे पास शोरिफुल इस्लाम और नईम शेख थे, साथ में हमारे पास डियॉन मेयर्स थे जिन्होंने एक अच्छी तीस रन की इनिंग खेली थी। तो यही होता है फाइनल टीम्स, टॉस के बाद थोड़ा सा ज़्यादा दिमाग चल जाता है तो आपको अच्छी टीम्स मिल जाती है। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन मत करना भूलना।
मत करना नहीं नहीं करोगे तो बहुत कुछ मतलब हो जाएगा गलत चीज़। तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, यूट्यूब चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना। मिलता हूँ आपसे आपसे किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।